पोस्ट उन शुद्रों को समर्पित है जो ब्याज पर करजा लेकर कामर्ड होते हैं रामायन महाभारत का तो किर्तन पाठ करवाते हैं काम सम्मानी जीवन जीने का अधिकार देने वाले सम्विधान को नहीं पढ़ते अपने गुलामी की बेडियों को खुद मजबुत करते हैं और फरजी सीना फुला कर घूमते हैं सबसे अधिक दुर्गा पूजा, गणेश पूजा, सरस्वती पूजा वा कामड ढूने का काम पिछडे, अतिदलित वा आदिवासी ही करते हैं यदि सरस्वती की पूजा से ग्यान, लक्ष्मी की पूजा से धन, दुर्गा की पूजा से शक्ती, हनवान की पूजा से बल वा गणेश पूजा से धन, वैभाओ एश्वरी मिलता है तो सबसे विद्वान, धन्वान, शक्तिवान, बल्वान वा एश्वरी शाली, शुद्र, अतिदलित, पीछडे वा आधिवासी होते पर ये सबसे दुखी, गमार, अशिक्षीद, गरीब, बदहाल ये ही है अंधविश्वास्त्यागो, शिक्षा को गले लगाओ शुद्र, OBC, SC, ST, इनकी हिंदू धर्म में क्या हैसियत है नमर एक, गीता के चौत्र अध्याय के तेरहवे पद में लिखा है ये जो ब्राम्हन, छत्रिय, वैश्व, शुद्र, जो विभाजन है वह मेरे द्वारा ही रचा गया है फिर भगवत गिता में लिखा गया है नवे अध्याय के 32 पद में मेरी शरण में आकर स्त्री, वैश्व, शुद्र भी जिनके उत्पत्ती पाप योनी से हुई है परमगति को प्राप्थ हो जाते हैं महभारत में लिखा है शुद्र का प्रमुकार्य तीनो वरणों की सेवा करना है महभारत ये भी लिखता है कि शुद्रों को संची धन्से स्वामी की रक्षा करनी चाहिए रामायन में लिखा है शुद्र तपस्या करे तो राज निर्धन्ता में डूब जाएगा रामचरित मानस में धोल गवार शुद्र पशुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी रामचरित मानस में ही पूजिये विप्र सिल गुन हीना शुद्रन गुन गन ज्यान प्रवीना आपस्तम धर्म सुत्र में लिखा है वह शुद्र जो ब्रामण के चर्णों का धोवन पीता है राजा उससे कर टेक्स ना ले कथक सहीता में लिखा है कि जिस गाय का दूध अगनी होत्र के काम आवे शुद्र उसे ना चुएं एतरे ब्रामण सुत्र में लिखा है कि शुद्र केवल दूसरों का सेवक है इसके अतरीक्त उसका कोई अधिकार नहीं है सकंद पुरान में लिखा गया है कि यदि कोई ब्रामण शुद्र को शिक्षा दे तो उस ब्रामण को चंडाल की भांती त्याक देना चाहिए गौतम धर्म सुत्र में लिखा है कि यदि कोई शुद्र वेद सुनले तो पिगला हुआ शीशा लाख उसके कान में डाल देना चाहिए यदि वो वेद का उचारन करे तो जीब कटवा देना चाहिए वेद स्मरन करे तो मरवा देना चाहिए विश्डु स्पृति में लिखा है कि देव यग्य वश्राद में शुद्र को बुलाने का दंड सौपर्ण आपस्तम धर्म सुत्र में कहा गया है कि ब्राम्हन कान तक उठा कर प्रणाम करें शत्री वक्ष स्थल तक वैश कमर तक वशुद्र हाज जोड कर एवं जुक कर प्रणाम करें तैत्तर ये ब्राम्हन सुत्र में लिखा है कि ब्राम्हन की उत्पत्ती देवता से शुद्रों की उत्पत्ती राक्षत से हुई है गौतम धर्म सुत्र में लिखा है यदि शुद्र जब तब होम करें तो राजा द्वारा दंड नहीं है शत्पत ब्राम्हन सुत्र में लिखा है कि यद्य करते समय शुद्र से बात नहीं करनी चाहिए विश्णु पुराम लिखता है कि जो शुद्र अपने प्राण, धन तथा अपनी स्त्री को ब्राम्हन के लिए अर्पित कर दें उस शुद्र का भोजन ग्राहिया है महाभारत के अनुसार शुद्र राजा नहीं बन सकता गीता के अनुसार शुद्र को ब्राम्हन क्षत्री और वैशु की गुलामी करनी चाहिए रामायन के अनुसार शुद्र को ग्यान प्राप्त करने के पर मृत्यु दंड मिलना चाहिए वेद कहते हैं शुद्र ब्राम्हा के पैरों से पैदा हुआ है इसलिए वो नीच है अब भी इन हिंसक धर्म गरंतों और इन देवी देवताओं को सीने से लगाए फिरता है जै विज्ञान जै समीतान